तो हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं YT studio की, कि उसको कैसे यूज करते हैं, उसमें कौन सा ऑप्शन कहाँ पे है। जो भी यूट्यूब पे वीडियोस क्रिएट करता है उसके लिए YT studio बहुत हेल्पफुल है। तो बिना टाइम वेस्ट करे चलते हैं हमारे मोबाइल की स्क्रीन पर।
तो ओपन कर लेते हैं YT studio को। तो ऊपर ही ऊपर आपको अपने चैनल का लोगो मिल जाता है और उसके ऊपर आपको अपने चैनल का नाम मिल जाता है और नीचे जो आपको सब्सक्राइबर है वो आपको दिख जाता है। और उसके नीचे आपको एक बॉक्स मिलता है एनालिटिक्स का, जिसमें आपको 28 डेज के व्यूज, वॉच टाइम, सब्सक्राइबर और रेवेन्यू दिखा देता है। तो मेरे जो व्यूज है 28 डेज के वो है 5.4 के, वॉच टाइम है 285, सब्सक्राइबर है 335 और रेवेन्यू जो है वो है 72 रुपीज। और इसके नीचे आपको अपनी लेटेस्ट वीडियो परफॉर्मेंस मिल जाती है। जो वीडियो अभी आपने रिसेंट में अपलोड करी है उस वीडियो की rank, views, CTR, average view duration और उसके नीचे आपको एक कॉन्टेंट का बॉक्स मिल जाता है। अभी तक आपने अपने चैनल पे जितनी वीडियो अपलोड करी है वो सब आपको कंटेंट बॉक्स में दिखा देता है। और जैसे आप स्क्रॉल करते हो नीचे की तरफ तो आपकी वीडियोस पे जो कमेंट आए हैं वो आपको दिखा देता है। तो डैशबोर्ड में इतना ही होता है। और अब नीचे की तरफ आपको पांच ऑप्शन मिल रहे होंगे, dashboard, content, analytics, comment, playlist. तो अभी तक जो आपने देखा ये है डैशबोर्ड। अब चलते हैं कंटेंट पे। तो सिंपल आपको क्लिक कर देना है कंटेंट पे और अभी तक आपने जितनी वीडियोस अपलोड करी है वो सब आपको यहाँ पे मिल जाएगी। और ऊपर आपको तीन ऑप्शन दिख रहे होंगे, वीडियो, शॉर्ट्स, लाइव। तो आपको अपनी वीडियोस यहाँ मिल जाएगी। और जैसे आप शॉर्ट्स पे क्लिक करते हो आपने जो भी शॉर्ट्स अपलोड किया होगा वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और लाइव वाले ऑप्शन में जो लाइव है मैंने अभी तक कुछ नहीं किया, ना शॉर्ट्स ना लाइव, सिर्फ वीडियोस अपलोड करी है। और अब चलते हैं एनालिटिक्स वाले ऑप्शन में। एनालिटिक्स में भी आपको ऊपर चार ऑप्शन मिल जाते हैं, ओवरव्यू, कंटेंट, ऑडियंस और रेवेन्यू। तो पहले बात करते हैं ओवरव्यू की। तो ये जो पहला बॉक्स है ये है व्यू का, आपका 28 डेज में कितना व्यू आया है। अगर आप डेट वाइज चेक करना चाहते हैं तो सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है और आप इस ग्राफ के ऊपर क्लिक करके देख सकते हैं कि किस डेट को कितना व्यूज आया है। और जैसे आप इसको राइट में स्क्रॉल करते हैं आप यहाँ पे वॉच टाइम चेक कर सकते हैं, यहाँ पे सब्सक्राइबर चेक कर सकते हैं और यहाँ पे अपना रेवेन्यू चेक कर सकते हैं। और अब चलते हैं नीचे की तरफ और नीचे वाले बॉक्स में आपको टॉप वीडियोस दिखाई जाती है जिस पर 28 डेज में ज़्यादा व्यू आए हैं वो। अब चलते हैं नीचे वाले बॉक्स में। तो रियल टाइम व्यूज़ में आपको दिखाया जाता है कि लास्ट 48 आवर में आपके किस वीडियो पे कितना व्यूज़ आए। और अगर आप 60 मिनट का चेक करना चाहते हैं तो सिंपल आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको लास्ट 60 मिनट का ऑप्शन मिल जाता है। आपको इस पर क्लिक करके चेक कर सकते हैं कि आपको 60 मिनट में कितना व्यूज़ आया है। तो ओवरव्यू में इतना ही है। अब चलते हैं कंटेंट की तरफ और यहाँ पर भी आपको सेम व्यूज़ दिखाए जाते हैं और आपकी वीडियोस का जो इंप्रेशन है वो आपको शो होता है। और यहाँ पर आपको अपना CTR दिखाया जाता है और यहाँ पर आपको व्यू ड्यूरेशन दिखाई जाती है कि ऑडियंस ने आपकी वीडियो को कितना देखा है। आप चलते हैं नीचे वाले बॉक्स में, सेम टॉप वीडियोस वाला ऑप्शन आ जाता है और वापस से चलते हैं नीचे। और ये जो आपको बॉक्स दिख रहा है how viewer find your video, इसका मतलब ये है कि वीडियो देखने वाला आपकी वीडियो तक कैसे पहुंचा है। तो मेरा जो है वो है 66% यूट्यूब सर्च, 17% एक्सटर्नल, 4.4 ब्राउज फीचर, 4.2 सजेशन वीडियो। अब राइट में स्क्रॉल करते हैं और ये जो बॉक्स है यूट्यूब सर्च टर्म कि व्यूअर क्या सर्च करके आपकी वीडियो तक पहुंच रहा है।
और ये जो बॉक्स है एक्सटर्नल साइट और ऐप, तो इसका मतलब ये है कि आपका एक्सटर्नल सोर्स कहाँ से आ रहा है। तो मेरा जो है 93% फेसबुक, 2.8% गूगल, 0.8 INSTAGRAM, 0.7 व्हाट्सअप। वापस राइट में स्क्रॉल करते हैं और ये जो बॉक्स है कंटेंट सजेशन यू, इसका मतलब ये है कि आपकी कौन सी वीडियो है जो ज़्यादा सजेशन में आ रही है, लोगों को दिखाई दे रही है। और ये है कि प्लेलिस्ट कौन सा शो हो रहा है। अब चलते हैं नीचे और ये जो नीचे वाला ऑप्शन है की moment for audience retention, इसमें आपका intro, top moment, skip, dips ये सब दिखाते हैं। तो कंटेंट में इतना ही था। अब चलते हैं ऑडियंस वाले ऑप्शन में और इसमें जो आपको ऊपर बॉक्स दिख रहा है ये है रिटर्निंग व्यूअर। तो जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं और इस पर आप चेक कर सकते हैं कितने लोग आपके चैनल पर नए हैं और कितने आपके चैनल पर वापस आ रहे हैं। राइट में स्क्रॉल करते हैं और ये जो बॉक्स है यूनिक व्यूअर्स, ये आपको ये शो करता है कि आपके चैनल के ऊपर कितने यूनिक बंदे आए हैं आपकी वीडियो को देखने के लिए। और राइट में आपको अपने सब्सक्राइबर दिखाते हैं किस किस डेट को कितने सब्सक्राइबर आए हैं। अब चलते हैं नीचे और ये जो नीचे वाला बॉक्स है when your viewer are on YouTube, इसमें आपको ये शो करता है कि किस डे को किस टाइम पे आपके ज़्यादा व्यूअर आपकी वीडियो देखते हैं। अब चलते हैं नीचे एज वाले ऑप्शन में और ये जो एज वाला बॉक्स है इसमें आपको ये बताता है कि आपकी जो वीडियो देख रहे हैं वो किस एज के ज़्यादा है। 13 से 7 1%, 18 से 24 65%, 25 से 34 30%, 35 से 44 3.1%। और इसमें आपको जेंडर भी शो कर देता है कि मेल है कि फीमेल। तो मेल जो है वो है 92%, फीमेल जो है वो है 8%। और कौन सी कंट्री से देख रहा है वो भी आपको शो कर देता है, इंडिया, वियतनाम, पाकिस्तान, बांग्लादेश, जापान। जो ये बॉक्स जो है watch time from subscribers, not subscribe 96.6, subscribe 3.4। और नीचे जो है वो ये बताता है कि मेरी ऑडियंस और कौन सी वीडियोस देख रही है और कौन से चैनल्स देख रही है। तो ऑडियंस में जो है वो इतना ही था। अब चलते हैं रेवेन्यू वाले ऑप्शन में। तो जो फर्स्ट बॉक्स है वो है एस्टिमेटेड रेवेन्यू, जितना रेवेन्यू आपका जनरेट होता है वो आपको यहाँ पे शो कर देता है। और राइट में आपको अपना आरपीएम दिखाता है कि हज़ार व्यू पे आपको कितना पैसा मिलने वाला है। और राइट में आपको सीपीएम दिखाता है, ये हमारे काम का नहीं है, ये जो एड लगाता है उनके काम का है। और नीचे आपको अपनी मंथली इनकम दिखा देती है, जून में कितना हुआ और जुलाई में कितना होने वाला है। और नीचे जो है वो आपको ये दिखाता है कि आपकी सबसे ज़्यादा कमाने वाली वीडियो कौन सी है। तो मेरा जो चैनल है वो अभी मोनेटाइज हुआ है तो इतनी ज़्यादा अर्निंग नहीं है। तो अब चलते हैं नीचे और नीचे आपको दिखाता है रेवेन्यू सोर्स और इसके नीचे आपको एड टाइप दिखाता है कि कौन सी एड आपकी वीडियोस पे चलती है ज़्यादा। तो मेरे जो है 65% skippable, 15% non skippable, 14.5 bumper ad, 4.7 display ad. और नीचे जो है वो है ट्रांजेक्शन रेवेन्यू, पर मेरा तो अभी अभी मोनेटाइज हुआ है तो कुछ रेवेन्यू ट्रांजेक्शन नहीं हुआ। और नीचे आपको कंट्री वाइज सीपीएम दिखाता है। तो रेवेन्यू में भी इतना ही है। तो आप चलते हैं कॉमेंट्स के ऊपर। तो यहाँ पर जितने लोगों ने आपकी वीडियो पे कॉमेंट्स किया है वो आपको शो कर देता है और ज़्यादा कुछ खास नहीं है। और अब चलते हैं प्लेलिस्ट पे। तो अभी तक आपने जितनी भी प्लेलिस्ट बनाई है अपने चैनल पे वो आपको यहाँ पे शो कर देता है। तो बहुत सिंपल सा है YT studio.
तो वीडियो से कुछ हेल्प मिली हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को तो सब्सक्राइब करना ही करना है। और मैं मिलता हूँ आपसे मेरी नेक्स्ट वीडियो में।